नमस्कार बच्चों, मैं आपका हिंदी शिक्षक Y S Rajput Apex International School Kargi road Kota से। आज मैं आपको पाठ नौ श्रम के आरती पढ़ाने जा रहा हूँ। तो चलिए बच्चों, देरी ना करते हुए वीडियो प्रारंभ करते हैं। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे पाठ नौ श्रम के आरती। इनके रचनाकार कौन हैं? भगवती लाल सेन। बच्चों, मैं आपको पहले पद्य पढ़ते जाऊंगा, फिर उसका अर्थ समझाते जाऊंगा, ठीक है। तो पहला पद्य पढ़ना मैं प्रारंभ कर, करता हूँ, ठीक है। काबर डराबो कोनोला जब असल पसीना गारत हन, हम नवा सुरुज पर घाये बर श्रम के आरती उतारत हन, चाहे कोनो हांसे थूके रद्दा के कांटा चतवारत हन, हम नवा सुरुज पर घाये बर श्रम के आरती उतारत हन। इसका संदर्भ होगा बच्चों, प्रस्तुत कविता की पंक्तियां हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के पाठ श्रम के आरती से ली गई है। इसके रचयिता कवि श्री भगवती लाल सेन जी हैं। बच्चों, इसके बाद हम लोग इसका प्रसंग बताने जा रहे हैं। प्रसंग, प्रस्तुत पंक्तियों में मजदूर कह रहा है कि हम अपने सुखद भविष्य के लिए कठोर परिश्रम कर रहे हैं। इसके बाद बच्चों, मैं आपको व्याख्या बताने जा रहा हूं। कवि कविता के माध्यम से यहाँ पे बता रहे हैं कि मजदूर कह रहा है कि हम किसी के, किसी से क्यों डरेंगे, हम कठोर परिश्रम कर रहे हैं और अपने उज्जवल भविष्य के लिए हम लगातार परिश्रम कर रहे हैं। यहाँ पे बच्चों फिर मैं आपको बताने जा रहा हूँ, चाहे कोनो हांसे थूकर थूके रद्दा के काट टा चटवारत हन, हम नवा सूरज पर घाय बर श्रम के आरती उतारत हन। और मजदूर लोग क्या, क्या कह रहे हैं, चाहे कोई हमारी किस, कितनी ही हंसी उड़ाए, हांसे थूके मतलब हंसी उड़ाना, हम तो रास्तों को, रास्तों की तमाम मुश्किल बाधाओं को दूर करेंगे और अपने उज्जवल भविष्य के लिए हम लगातार परिश्रम करते रहेंगे। यहाँ पर बच्चों मन, मेहनत करने वाले जो मजदूर हैं उनके बारे में बताया गया है। इसके बाद बच्चों हम दूसरा पद्य में पढ़ना प्रारंभ करते हैं। कल औ कारखाना जतका मिल मा पोंगा बाजत हावय, रोज कहत हे हाँक पार के जांगर वाला जांगत हावय। दुनिया के सुख बर दुख सही के पथरा ले तेल निकारत हन, हम नवा सूरज पर घाय बर श्रम के आरती उतारत हन।
इसमें कथा प्रसंग है बच्चों। प्रस्तुत कविता की पंक्तियाँ हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के पाठ श्रम के आरती से लिया गया है। इनके रचयिता कवि श्री भगवती लाल सेन जी हैं। क्योंकि बच्चों, जो एक पा, पहले पाठ में जो भी पद्य का संदर्भ बनेगा वो सभी पद्य के लिए रहता है। इसके बाद प्रसंग मैं आपको बताने जा रहा हूँ। प्रस्तुत पंक्तियाँ में मजदूर कह रहा है कि हम सभी के सुख के लिए कठोर परिश्रम कर रहे हैं। अब इसके बाद मैं अपने दो लाइन जो लिखा है उसका अर्थ आपको समझाने जा रहा हूँ। ठीक है बच्चों? प्रस्तुत पंक्तियों में मजदूर कह रहे हैं कि काल खा सॉरी कल कारखानों से आने वाली भोंपू की आवाज़ एवं हमें जगाने एवं परिश्रम करने का संदेश दे रही है। अब यहाँ पे क्या बोल रहा है? दुनिया के सुख बर दुख के सही के पथरा ले तेल निखारत हन, हम नवा सूरज पर घाए बर श्रम के आरती उतारत हन। अब उसके बाद क्या कह रहे हैं बच्चों? संसार को सुख मिले इसलिए हम कठिन परिश्रम कर रहे हैं और अपने उज्जवल भविष्य के लिए हम लगातार परिश्रम करते रहेंगे। दुनिया मतलब संसार। बच्चों, यहाँ पर भी श्रम के ही बारे में बताया जा रहा है। मेहनत करने वाले मजदूर मजदूर के माध्यम से यहाँ पे कौन बता रहा है बच्चों? भगवती लाल सेन जी। इसके बाद बच्चों, हम लोग आगे बढ़ते हैं तीसरे पद्य की ओर। सोना कस्तन बुता के धुनमा माटी कस करिया जाथे, नांगर जब गड़थे भुइया के कोरा हासत हरिया जाथे। सुस्ता के अमृत कुंड आज हम गजब जतन ले झारत हन, हम नवा सुरुज पर घाए बर श्रम के आरती उतारत हन। यहाँ पे प्रसंग सॉरी बच्चों, संदर्भ होगा। प्रस्तुत कविता की पंक्तियाँ हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के पाठ श्रम के आरती से लिया गया है। इनके रचयिता कवि श्री भगवती लाल सेन जी हैं। कथा प्रसंग है बच्चों। प्रस्तुत पंक्तियों में किसान कह रहा है कि हमारी मेहनत का नतीजा है कि धरती पर हरियाली है। अब मैं पहले जो पद्य पढ़ा पढ़ा हूँ उसका अर्थ बताने जा रहा हूँ। ठीक है बच्चों? व्याख्या। किसान कह रहे हैं कि कार्य को अधिकता व लगातार परिश्रम करने के कारण हमारा सोने जैसा शरीर मिट्टी के समान काला पड़ गया है। और यहाँ पे कवि क्या बता रहे हैं? दिन रात मेहनत करने से जो स्वर्ण जैसे पीला दिखने वाला शरीर किस प्रकार दिख रहा है? माटी जैसे काला दिख रहा है।
जब खेतों में हल चलता है तो धरती का, धरती की गोद हँसते हुए हरी भरी हो जाती है और भरपूर अन्न का उत्पादन होता है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं बच्चों। सुस्ता के अमृत कुंड आज हम गजब जतन ले झारत हन, हम नवा सूरज पर घाए बर श्रम के आरती उतारत हन। और क्या बोल रहा है? हम अमृत कुंड से बड़े यत्न पूर्वक यत्न पूर्वक मतलब मेहनत करके अमृत निकालत हन, बहुत ही प्रयत्न करके मेहनत करके क्या कर रहे हैं? अमृत निकालत हन। आज हम अपने इसी परिश्रम के फल स्वरूप प्राप्त खुशहाली का आनंद ले रहे हैं। और ये क्या बोल रहे हैं कि हम मेहनत करते हैं तभी हम लोग क्या पाते हैं? सुख पाते हैं। कौन बोल रहा है बच्चों? ये सब भगवती लाल सेन जी अपने कविता के माध्यम से बता रहे हैं। और यहाँ पे इस पद्य में कौन कह रहे हैं? मेहनत करने वाले मजदूर लोग। लास्ट पद्य है बच्चों। नई थकिस कभू चंदा सुरुज, दिन रात रथे आघू पाछू, रहिथे करनी के नाव अमर, नई रहे भरम के वहिरासु। जम्मो मनखे बर एक नीत सुनता मसाल हम बारत हन, हम नवा सुरुज पर घाए बर श्रम के आरती उतारत हन। इसमें भी वही है बच्चों, जो जो संदर्भ है। प्रस्तुत कविता में कविता की पंक्तियाँ हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के श्रम के आरती नामक पाठ से लिया गया है। इनके रचनाकार कवि श्री भगवती लाल सेन जी हैं। कथा प्रसंग है बच्चों। प्रस्तुत पंक्तियाँ में मजदूर व किसान कह रहा है कि संसार में अच्छे कार्य करने वालों को ही नाम अमर होता है। व्याख्या। पहले मैं दो लाइन ऊपर में है उसका पहले बता देता हूँ। प्रस्तुत पंक्ति में जो कवि हैं कह रहे हैं यहाँ पे मजदूर और किसान के बारे में। मजदूर और किसान कह रहे हैं कि सूर्य और चंद्रमा बिना थके निरंतर अपने रास्ते पर चलते रहते हैं और उजाला फैलाते रहते हैं। यहाँ पे बोल रहे हैं कि जिस प्रकार चंद्रमा और सूर्य दिन रात मेहनत करते सभी को क्या देते हैं? उजाला करते हैं। उसी प्रकार क्या बोल रहे हैं किसान लोग? संसार में हम अच्छे कार्य करने वालों का ही नाम अमर होता है। और क्या बोल रहे हैं? अच्छे काम करने वालों का ही नाम अमर रहता है। जम्मो मनखे बर एक नीत सुनता मसाल हम बारत हन, हम नवा सूरज पर घाए बर श्रम के आरती उतारत हन। और इसमें क्या बोल रहे हैं बच्चों? इसमें किसी प्रकार का कोई भ्रम नहीं है। और हम छत्तीसगढ़ वासी चाहते हैं कि सभी मनुष्य एक नीति मतलब एक ही समान मार्ग पर चले, इसलिए हम सलाह मशवरा कर एकता रूपी मसाल पर मसाल जला रहे हैं। यहाँ पे कौन बोल रहा है बच्चों? यहाँ पे कवि।
और क्योंकि हम छत्तीसगढ़ के रहने वाले हैं और इस पाठ भी क्या है, छत्तीसगढ़ी में भी है। तो बच्चों, ये पाठ बहुत ही अच्छा था, पढ़ने में भी बहुत मजा आया क्योंकि कविता में था इसलिए। इसके बाद बच्चों आप क्या करेंगे, कठिन शब्दार्थ को कॉपी में नोट करते जाएंगे। इसके बाद मैं और आपको लिखाने जा रहा हूं इस पद्य का अर्थ को। चलिए बच्चों, इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, पद्य का अर्थ लिखेंगे। मैं पहले पद, पहले पद्य को पढ़ता हूं, उसके बाद उसका व्याख्या लिखाते जा रहा हूं। काबर डराबो कोनो ला जब असल पसीना गारत हन, हम नवा सुरुज परघाए बर श्रम के आरती उतारत हन, चाहे कोनो हाँसे थूके रद्दा के कांटा चतवारत हन, हम नवा सुरुज परघाए बर श्रम के आरती उतारत हन। संदर्भ है बस्तों, सॉरी बच्चों, प्रस्तुत कविता की पंक्तियां हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के पाठ श्रम के आरती से ली, ली गई है। इसके रचयिता कवि श्री भगवती लाल सेन जी हैं। प्रसंग है बच्चों, प्रस्तुत पंक्तियों में मजदूर कह रहा है कि हम अपने सुखद भविष्य के लिए कठोर परिश्रम कर रहे हैं। व्याख्या, प्रस्तुत पंक्ति में मजदूर कह रहे हैं कि हम किसी से क्यों डरेंगे जब हम कठोर परिश्रम कर रहे हैं। अपने उज्जवल भविष्य के लिए हम लगातार परिश्रम कर रहे हैं, चाहे चाहे कोई हमारी कितनी हंसी उड़ाए, हम तो रास्ते की तमाम मुश्किल बाधाओं को दूर करते रहेंगे और अपने उज्जवल भविष्य के लिए हम लगातार परिश्रम करते रहेंगे। दूसरा पद्य बच्चों, कल अउ कारखाना जतका मिल मा पोंगा बाजत हवय, रोज कहत हे हाँक के पार के जांगर वाला जागत हवय, दुनिया के सुख बर दुख सही के पथरा ले तेल निकारत हन, हम नवा सूरज परघाए बर श्रम के आरती उतारत हन। बच्चों दूसरा पद्य का संदर्भ भी वही रहेगा बच्चों, पूर्ववत, अर्थात जो पूर्व में मैं आपको बताया हूँ। क्या बताया हूँ? प्रस्तुत कविता की पंक्तियां हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के पाठ श्रम के आरती से ली गई है। इनके रचयिता कवि श्री भगवती लाल सेन है और यह प्रत्येक संदर्भ का में यही आएगा। इसके बाद बच्चों मैं आपको क्या बता रहा हूँ, प्रसंग। प्रस्तुत पंक्तियों में मजदूर कह रहा है कि हम सभी के सुख के लिए कठोर परिश्रम कर रहे हैं। व्याख्या, प्रस्तुत पंक्तियों में मजदूर कह रहा है कि कल कारखानों से आने वाली भोंपों की आवाज हमें जगाने एवं परिश्रम करने का संदेश दे रही है। संसार को सुख मिले इसलिए हम कठिन परिश्रम कर रहे हैं। अपने उज्जवल भविष्य के लिए हम लगातार परिश्रम करते रहेंगे। इसी के साथ बच्चों मैं अपनी वाणी को यहीं पे देता हूँ विराम। नमस्कार, मिलते हैं इस वीडियो के अगले पार्ट पर।